हाय एवरीवन, तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे Irodov का प्रॉब्लम नंबर 1.51। तो इस क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले हम लोग सबसे पहले इसके पीछे की बेसिक कॉन्सेप्ट को डिस्कस कर लेते हैं। तो सपोज मेरे पास कोई एक रिजिड बॉडी है, सपोज इस तरह का एक मैंने जनरल शेप ले लिया रिजिड बॉडी का, और सपोज ये इसका सेंटर सी है। अब सपोज ये रिजिड बॉडी सेंटर सी के अबाउट एक प्योर rotation परफॉर्म कर रही होती है। सपोज इस तरह से, इस तरह से वो प्योर रोटेट कर रही होती है। अब मैं बोलूंगा कि किसी पॉइंट की velocity हम लोग किस तरह से देख सकते हैं। तो अगर ये सपोज क्लॉकवाइज सेंस में घूम रही है, क्लॉकवाइज में, ठीक है, क्लॉकवाइज सेंस में इस तरह से घूम रही है, तो किसी पॉइंट को कोई एक पॉइंट लेते हैं, सपोज ये पॉइंट, इस पॉइंट की velocity का, velocity किस डायरेक्शन में होगी, velocity नीचे, नीचे की डायरेक्शन में होगी। और सपोज ये डिस्टेंस इज आर, तो हम लोग बोल सकते हैं v equals to omega into r। ये बात तो समझ में आती है। उसी तरह से मैं किसी भी पॉइंट की velocity निकाल सकता हूँ। इस पॉइंट की velocity इधर होगी, ठीक है, इस पॉइंट की velocity इधर हो गई। तो ये तो हो गई जो इसके टर्मिनल पॉइंट्स। अगर हम लोग अंदर के पॉइंट्स लेंगे, सपोज इस पॉइंट की velocity, सपोज ये यहाँ से y डिस्टेंस पे लोकेटेड है, तो y डिस्टेंस पे लोकेटेड है ये पॉइंट, तो थोड़ा सा और अच्छे से बना देते हैं। यहाँ पे y डिस्टेंस पे एक पॉइंट यहाँ से लोकेटेड है, तो इसकी जो velocity होगी इस पॉइंट की, इस पॉइंट की जो velocity होगी उसकी velocity होगी इस डायरेक्शन में, हम लोग देख सकते हैं इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है ना, तो इस पॉइंट की velocity इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है, और उसकी velocity की मैग्नीट्यूड कितनी होगी, ओमेगा इंटू वाई। इस तरह से हम लोग देख सकते हैं, जो कि यहां से perpendicular to the line joining C, ठीक है, जो भी ये पॉइंट पी है, सपोज पी टू सी जो लाइन ज्वाइन हो रहा है उससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ओमेगा इंटू वाई होगी। उसी तरह से हम लोग किसी भी पॉइंट की velocity निकाल सकते हैं। सपोज यहाँ, यहाँ की velocity मुझे निकालनी है, तो यहाँ की velocity अगर ऐसे इस सेंस में घूम रही है, क्लॉकवाइज सेंस में घूम रही है, तो इस डायरेक्शन में इसकी velocity होगी यहाँ से परपेंडिकुलर, ठीक है। उसी तरह से इस पॉइंट की velocity निकाल दें तो इस पॉइंट की velocity इस डायरेक्शन में होगी। तो किसी भी जनरल पॉइंट की, की velocity in, in that rigid body हम लोग इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये तो बात हो गई तब जब ये प्योर rotation परफॉर्म कर रही होती है। This is for pure rotation, ठीक है, अबाउट सी, सी पॉइंट के अबाउट अगर प्योर rotation परफॉर्म कर रही होती है। अब सेकंड केस, अगर एक body pure translation perform motion perform कर रही है, प्योर ट्रांसलेशन, तब का क्या सिचुएशन है? सपोज इसके सेंटर ऑफ मास सी है, इसका सेंटर ही सेंटर ऑफ मास है, ऐसा केस है, और इसकी velocity अगर मैं बोलूं v, तो मैं किसी भी पॉइंट की velocity बोलूंगा तो उसकी जो velocity होगी वो v ही होगी इस डायरेक्शन में। रिजिड बॉडी के हर एक पॉइंट की जो velocity होगी, हर एक पॉइंट की velocity v होगी, जो कि सेंटर ऑफ मास की velocity होगी। तो v, suppose v c is v suppose, तो किसी भी पॉइंट की velocity will be v। ये तो बात होगी प्योर ट्रांसलेशन की। अब हम लोग कंबाइन करते हैं, combine rotation plus translation.
Rotational plus translation motion, translational motion. इस केस को ध्यान से समझो। अभी सेंटर सी है, ठीक है, और ये, अ, v velocity से इस तरह से मूव कर रही है सेंटर, ठीक है, और इसके अलावा ये इस पॉइंट के अबाउट इस तरह से घूम भी रही है। अब इस केस में हमें किसी भी पॉइंट, किसी भी एक, अ, जनरलाइज्ड पॉइंट की velocity कैलकुलेट करनी है, वो हम लोग किस तरह से कर सकते हैं। तो स-, ऐसा, ऐसा एज्यूम कर लो कि ये बॉडी प्योर रोटेट कर रही है about centre of mass, v को भूल जाओ, ठीक है। तो प्योर सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर ओमेगा से अगर घूम रही है बॉडी, यहाँ से सपोज y डिस्टेंस पे है, तो उसकी वजह से, मैं दूसरा पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसकी वजह से इसकी velocity कितनी होगी, ठीक है, ये क्लॉकवाइज सेंस में घूम रही है, यहाँ पर क्लॉकवाइज सेंस में घूम रही है, तो क्लॉकवाइज सेंस में घूमने की वजह से इस पॉइंट की velocity एक तो हो गई कितनी, omega into y, omega into y एक velocity होगी घूमने की वजह से। अब इसके अलावा हमें पता है कि हर एक पॉइंट की जो velocity है वो आगे की तरफ, जो सेंटर ऑफ मास की velocity है v, उतनी velocity, मतलब सेंटर की velocity, यहाँ पर सेंटर सेंटर ऑफ मास दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं इसलिए मैं बोल रहा हूँ पॉइंट सी के सेंटर की velocity अगर v है तो इस पॉइंट की और एक velocity आएगी ट्रांसलेशन की वजह से, दैट इज v। तो इस पॉइंट की, पॉइंट P की मैं बोल रहा हूँ, point P, V at VP की जो velocity होगी that will be V plus omega into Y, और ये किसकी वजह से है, this is because of translation motion, translation motion, translation motion की वजह से, और this is because of rotational motion, ठीक है। ये तो बात हो गई अगर ये क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है। अगर, अ, सपोज ये एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा होता, ये जो रिजिड बॉडी है वो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में इस तरह से घूम रही होती, तब क्या सिचुएशन होता? सपोज मैं बोलता हूँ यहाँ से, अ, इसकी जो velocity है वो v है और ये ओमेगा से इस तरह इस डायरेक्शन में घूम रही होती है, ठीक है। तो इस पॉइंट की अगर हम लोग velocity बोले तो इस पॉइंट की, पॉइंट P की, तो एक तो इस डायरेक्शन में आ गई, किसकी वजह से, rotation की वजह से। देखो अब, अब rotation का सेंस चेंज हो गया, तो omega into Y, Y distance पे अगर हमने माना है तो ओमेगा इंटू वाई तो एक velocity हो गई। इसके अलावा आगे की तरफ, क्योंकि ये velocity है ना ट्रांसलेशन की वजह से v आ गई, और इस पॉइंट P के पास अभी नेट velocity कितनी आ गई, that is equal to v minus omega into y, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसका combined rotation plus translation motion का एनालिसिस कर सकते हैं। अब अगर मैं बोलूं कि ये, अ, एक ऐसा सिचुएशन आए जब v that is equal to omega y हो जाए, तो हम लोग देख सकते हैं अगर ये इफ मैं बोल रहा हूं, if v equals to omega y मैं बोल रहा हूं, then vp is going to be zero, मतलब उस पॉइंट की velocity zero हो जाएगी। और इसी कंडीशन को हम लोग बोलेंगे इंस्टेंटेनियस, ये जो पॉइंट P है, this point P is known as instantaneous axis of rotation, instantaneous axis of rotation, ये हमने पढ़ रखा होगा। तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि उस पॉइंट की velocity will be zero, और वो उस उस पॉइंट के अबाउट बॉडी इंस्टेंटेनियसली, वो जो इंस्टेंटेनियसली जिस पॉइंट की velocity zero हो रही है, ठीक है, वो पॉइंट के about body pure rotation motion perform कर रहा है, प्योर rotation, क्योंकि उस पॉइंट की velocity zero हो चुकी है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में भी, क्योंकि ये थ्योरी नहीं है, हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन हम ये जो बॉडी है ये प्योर rotation motion परफॉर्म कर रही होती है, प्योर rotation motion परफॉर्म कर रही होती है अबाउट पॉइंट पी। तो बस हम लोग इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो हमारा 1.51 है। तो, क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, rotating disc जो कि फिगर, फिगर में इस तरह से दी-, दिया हुआ है, moves in the positive direction of x axis. तो इस तरह से x axis में वो आगे की तरफ मूव कर रहा होता है। Find the equation y x, y as a function of x. तो y as a function of x अगर हम लोग निकाल रहे हैं, दैट मीन्स, uh, ये क्या चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी होता है। Y as a function of x, this is equation of trajectory describing the position of instantaneous axis of rotation. जो हमने अभी देखा instantaneous axis of position, uh, instantaneous axis of rotation, जो P पॉइंट है ना उसके ट्रेजेक्टरी को रिप्रेजेंट कर रहा हो, ऐसा हमें y as a function of x लिखना है, ठीक है। Find the equation y as a function of x describing the position of instantaneous axis of rotation. जो हमने पॉइंट P लिखा था ना, उस पॉइंट P का इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी हमें निकालना है। If the initial moment the axis C of the disc, जो ये जो C पॉइंट है ना, centre of, centre of the disc जो था वो इनिशियली वो यहाँ पे था, कहाँ पे, ओरिजिन पे था, was located at the point, uh, was located at the point O, that is origin, after which it moved. अब इसके बाद वो आगे मूव कर गया। अब इसके फर्स्ट पार्ट में देखो क्या बोला जा रहा है। फर्स्ट पार्ट में बोला जा रहा है ये कैसा मूव कर रहा है, with a constant velocity v। ये डिस्क है, उसकी जो ट्रांसलेशन velocity है that is v, that is constant, बहुत अच्छी बात है। While the disc start rotating counterclockwise with a constant angular acceleration beta. अब ये counterclockwise move भी कर रहा है, ठीक है, ये counterclockwise इस डायरेक्शन में देखो, जो भी इसमें जो सेंस दिखाया गया counterclockwise इस तरह से मूव कर रहा है with angular acceleration beta, beta इसकी angular acceleration है। The initial angular velocity to be zero. Initial तो हमें ये पता है कि omega equals to omega naught plus beta t, अगर मेरे पास constant angular acceleration है, beta is constant angular acceleration. और इनिशियली क्या दिया हुआ है, initially omega naught is zero, तो टी टाइम पे इसकी जो ओमेगा हो जाएगी that will be equal to, हम लोग बोल सकते हैं सिंपल बीटा टी। और velocity किसी टाइम टी पे is v, velocity at any time t is v, ठीक है। अब हमें रिलेशन चाहिए एक्स और वाई में, तो सबसे पहले तो वो जो इंस्टेंटेनियस वाला जो पॉइंट है ना, instantaneous axis ऑफ rotation, वो पॉइंट देखो फाइंड आउट करेंगे। अगर ये counterclockwise डायरेक्शन में, counterclockwise डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, दैट मींस इसकी instantaneous axis ऑफ rotation जो है वो ऊपर लाई करेगी। कितना दिमाग लगा लो, ठीक है, दिस पॉइंट विल लाई ऊपर, किसी और पॉइंट पे क्यों लाई नहीं करेगा, देख लो। अगर मैं बोलूँगी सब, तुम बोलोगे कि सब सर यहाँ पे क्यों नहीं लाई करेगा, यहाँ पे कैसे लाई कर सकता है। देखो अगर हम लोग बोले इसके rotation की वजह से इसके पास जो velocity आ रही है वो वो किस डायरेक्शन में आएगी, वो इस डायरेक्शन में आएगी rotation की वजह से, यहाँ से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, ठीक है। Omega into R, omega into R, जो भी इसका आर का डिस्टेंस है, ओमेगा इंटू वाई बोल दो। और ट्रांसलेशन की वजह से इसकी velocity इस डायरेक्शन में है। इन दोनों का रिजल्टेंट जीरो हो रहा है क्या? नहीं हो सकता है। तो ऐसा कोई रैंडम पॉइंट नहीं होगा। ये पॉइंट हर जगह पे ट्राई करके देख लो, ये पॉइंट जो होगा वो ऊपर ही कहीं पे होगा। सपोज ये पॉइंट है, ठीक है, जहां पे ये instantaneous of axis of rotation है, ये पॉइंट पी है जो कि यहाँ से सपोज वाई डिस्टेंस पे है। और इस पॉइंट पे अगर हम लोग देखें तो घूमने की वजह से इस डायरेक्शन में omega into y due to rotation ये velocity है, और ट्रांसलेशन की वजह से इसमें जो velocity है that is v आगे की तरफ। और ये पॉइंट अगर instantaneous axis of rotation होना है दैट मींस ओमेगा वाई को v के इक्वल होना पड़ेगा इस इंस्टेंट पे। और ओमेगा किसी टाइम टी पे हमें पता है बीटा टी, तो ये हम रख देंगे। और x, x का भी एक रिलेशन मुझे चाहिए होगा क्योंकि y is a function of x मुझे निकालना है, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी है ना। तो x किसी टाइम t पे क्या हो जाएगा, x इक्वल्स टू बी टी, क्योंकि ये एक constant velocity से मूव कर रहा होता है, इसकी जो translation velocity that is constant, x equals to v t। तो इन इसका इस इन इक्वेशन का यूज करते हुए इसका this equation and this equation को अगर हम लोग यहाँ डालें omega y equals to v पे, तो ओमेगा को देखो हम लोग लिख सकते हैं beta into t into y that is equal to v। और बीटा को हम लोग ये टी को हम लोग यहाँ से एलिमिनेट कर सकते हैं, तो t can be written as x by v, यहाँ से x upon v into y that is equal to v। और हम लोग यहाँ से देख सकते हैं this is equal to x y that is equal to v square, x y equals to v square upon beta, ठीक है। और x as a function of y निकालना है तो लिख लो इसको x equals to y equals to लिख लो, कुछ भी लिख लो, ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी तो आ ही चुकी है मेरे पास में, y equals to v square upon x beta। और हमें यहां से दिख रहा है this is equation of rectangular hyperbola, x y equals to constant. तो इस तरह की ट्रेजेक्टरी इसमें आएगी केस वन में, ठीक है। अब चलो केस टू की तरफ हम लोग बढ़ते हैं पार्ट बी में। बी पार्ट में बोला गया विद अ constant acceleration, जो ये आ, मेरे पास rotating disc है वो constant acceleration से आगे आगे की तरफ बढ़ रही है, ठीक है। constant acceleration w, w से ये लोग रिप्रेजेंट करते हैं, आ, जो रशियन वो से रिप्रेजेंट करते हैं, w से एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो आ, अगर ये w से आगे बढ़ रही है तो इसकी किसी भी मोमेंट पे velocity कितनी हो जाएगी, v equals to w into t, किसी टाइम पे इसकी velocity इतनी होगी। हम्म, और इसका x कोऑर्डिनेट किसी टाइम t पे कितना हो जाएगा, x कितना आगे बढ़ रहा है, तो x इक्वल्स टू इनिशियली इसकी जो जीरो इनिशियल velocity कंसिडर करने को बोल रहा है, तो x equals to half a t square हो जाता है, तो half w into t square ये हो जाएगा। और इसकी जो While the disc rotates counter clockwise counter clockwise अभी भी काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही घूम रहा है with a constant angular velocity angular velocity इसकी ओमेगा कांस्टेंट है। This is omega there is a difference between omega and W ठीक है? This is W W को मैं थोड़ा और प्रॉपरली लिखता हूँ। This is W this is W this is acceleration and this is angular velocity omega ठीक है? अब हमें पता है कि ये अब अभी भी ये ऊपर ही पॉइंट लाई करेगा क्योंकि काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है और घूमने की वजह से, घूमने की वजह से ओमेगा इंटू वाई इसके पास velocity है और ट्रांसलेशन की वजह से v velocity है that is W into T तो v that is equal to omega into Y जहाँ पे होगा, इस पोजीशन पे जो ये जो पॉइंट है, जो सेटिस्फाई करेगा इस इस इक्वेशन को तो वो हमें देगा जहाँ जहाँ पे इसकी instantaneous axis of rotation लाई करेगी, वो हमने देखा था। अब v किसी टाइम t पे हो जाएगा ओमे w इंटू टी ठीक है, इसको हम लोग लिखेंगे w into T that is equal to omega किसी टाइम पे ओमेगा की वैल्यू क्या है? ओमेगा एंड इंटू वाई अब देखो यहाँ से t को मैं एलिमिनेट कर सकता हूँ तो t can be written as two x by W का रूट अंडर और ये यहाँ पे पुट कर दो। तो ये क्या है? ये this is W into T is root over two x by W that is equal to omega into Y यहाँ से लिख लेंगे this is equal to two x W that is equal to omega into Y square कर दो। Two x W that is equal to omega square into Y square यहाँ से मैं देख सकता हूँ x as a function of y मेरे पास आ गया omega square y square upon two into W तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे ट्रेजेक्ट्री निकाल सकते हैं। X is directly proportional to y square तो हम लोग देख सकते हैं हम लोग किस तरह से instantaneous axis ऑफ़ rotation को यूज करते हुए इस क्वेश्चन को बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। फिर भी कुछ डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Thank you so much.